नमस्कार आप देख रहे हैं HTV News, मैं हूँ रंदीर कुमार उत्तर विहार की पर्मुख खबरों की सुरुवात में डालते हैं आज की सुर्खियों पर एक नजर मोतिहारी में चमपारन सांस्क्रितिक महोथ 1222 का हुआ आयोजन प्रसिद्ध गाया कुस्मान मीर के गानों पर जूम उठे दर्सक पुर्वी चमपारन जिला अधिकारी और पुलिस अधिक्षक सहित अन्य अतितियों ने दीप प्रजोलित करकिया कारिक्रम का बीधी बतुत घाटन तीन वारंटी समेट एक सराब धन्धे वास धराया पश्मी चमपारन की सिकार पुर्पुलिस ने की कारेवाई नरकटिया गण सहोधरा मुख्य मार्ग पर अलग-अलग दुरघटनाओं में चार लोग हुए घायल एक की हुई मौत पुर्वी चमपारन जिला अंतरगत सुगौली परखंड के उत्री छपरा बहास पंचायत में धान के बोजा में लगी आग फसल के मालिक ने बागीचा मालिक पर लगाया आग लगाने का आरोप जांच में जूटी पुलिस पश्मिच अंपारन की मजहौलिया पुलिस ने की कारेवाई दहेज अधिनियम के आरोपी सहित अन्यकांडो के चार अभ्यूक्तों को किया गिरपतार भेजा जेल रख्सोल SDM आफिस में अनुसुचित जाती जन जाती अत्याचार निवारन अनुसरवन एवा मुसातरक्ता समीथी की एक बैठा कोई संपन दिये गए कई जरोडी दिसान्यर देश पुर्वी जमपारन की पचपकड़ी ओपी पुलीस ने बाइक के साथ एक सराब धन्धेबाज को किया गिरफतार अग्रिम कारवाई करते हुए भेजा जेल मोतिहारी के मौंट लिट्रा जी स्कूल में इन्वेश्टिचर समारोह 2022 का हुआ आयोजन समी हाउस के कैप्टेन का हुआ चयन और मोतिहारी के एक होटल में अजय पाइप्स प्राउड पार्टनर्स मीट का हुआ आयोजन भारी संख्या में रिटेलर्स नहें मौजूद में दो दिवसिये चमपारन सांस्कृतिक महोच सो 2022 का आयोजन किया गया है। दो दिवसिये कारिक्रम के पहले दिन पुर्वी चमपारन जिलादकारी और पुलिस कप्तान सहित अन्य अतीतियों ने कारिक्रम का बीधिवत उठगाटन दिप्रजलित कर किया। महर्सी बालमी की राष्ट्रिये सम्मान 2022 से पंडित दिन द्याल उपाद्याय विश्वित द्याले के कुलपती प्रोफेसर राजे सिंग को सम्मानित किया गया। जब भसुरारी से पांच लिटर चुलाई सराब के साथ अकलू मांजी को गिरिफतार किया गया है। इस संदर में थाना अध्यक्ष रामासरा यादो ने बताया कि तीन फरार वारंटी को गिरिफतार किया गया है जिसमें उपेन पास्वान के घर से सराब भी बढ़ामत की गयी है। थाना अध्यक्ष ने बताया कि गिरिफतार सभी आरोपीतों को न्याई खिरासत में भेज दिया गया है। इन इवक जक्मी हो गया है। घटना के बाद चालक कार लेकर फरार हो गया। घायलो को आनन फानन में अनमंडली एस्पताल लाया गया जहां चिकित्चकों ने प्रात्मिक उप्चार के बाद रामासरा राय और मेठा राय को बेतिया रेफर कर दिया। वहीं दूसरी ओर पणई चौक पर बाइक और साइकिल की टकर में सिकारपुर गाउनिवासी सुजित तिवारी गंभीर रूप से जक्मी हो गया। चिकित्चकों ने सुजित तिवारी को प्रात्मिक उप्चार के बाद बेतिया रेफर कर दिया। 24 बोजह धान में आग लगाकर जला दिये जाने का मामला प्रकास में आया है। जानकारी के अनुसार कैथवलिया निवासी स्यामकांत भगत अपना 160 बोजह धान और रंभा देवी 64 बोजह धान गाउं के ही पपु सिर्वास्तों के बगीचे में रखे थे। जिसके बाद बगीचे में रखे गए धान के बोजह में आग लग गई, आग को देख फसल के मालिक और ग्रामिन बागीचा पहुचे और आग को बुझाने का प्रियास करने लगे। ग्रामिनों ने घटना की सुचना अस्थानिये थाने को दी। सुचना मिलते ही फायर बिर्गेट की गारी घटना अस्तल पहुचकर आग पर काबू पाया, हलांकि फसल मालिक ने बागीचा मालिक पपु सिर्वास्तों पर आग लगाने के आरोप लगाये हैं। वही थाना अध्यक्ष ने बताया कि पुलिस मामले की जांच में जूटी है। पपु सिर्वास्तों और कुछ नहीं बोला है, आया और आग लाया का चला गया। पुछ नहीं बोला है, क्याली दिया और आग लाया चला गया। बोजा किसले यहां पर रखा गवाता। इसी जगा पर पुलवारी उसी का है। पश्मी चमपारन की मजवालिया पुलिस ने थाना श्रेत्र के विविन पंचायतों में चापे मारी कर, विविन कांडों के चार अव्युक्तों को सनिवार की देर रात्री ग्रिफतार कर जेल भेज दिया है। इस संदर में इंस्पेक्टर सह थाना अध्यक्ष अभैकुमार ने बताया कि दहेज अधिनियम आरोपी हरपुर निवासी मनीश ठाकूर तथा जानलेवा हमला के आरोपी अहवर सेख निवासी सतेंद्र प्रसाद एवं सराप तसकर बहुरवा निवासी लालवाबु पान को देशी वीधी से तयार 180 पीस पाउज के साथ था पियकर राजेस्वर चौधरी को सराप की नसे में ग्रफतार किया गया है जिसे मेडिकल जांचो परांत जेल भेज दिया गया है इसे स्रेट छपमारी में कुल चार ब्यक्तियों को पकड़ा गया है इसमें एक लालवाबु पस्वान बहुरवा निवासी को चार लीटर देशी सराप के साथ पकड़ा गया है एक ब्यक्ति सराप फीडे में पकड़ा गया है एक दहेश के मामले में और एक धारा 307 के मामल ने कहा कि रक्सॉल अनुमंडल में अनुसूचित जाती जन जाती अपराध निवारन को लेकर प्रसासन दिड संकल्पित है। इस अवसर पर रक्सॉल वीडियो संधीप सौरम, रामगरवा वीडियो मुहम्मद सज्जाद, छोड़ादानो वीडियो निरज सिंग, सीओ बिजय कुमार, रक्सॉल थाना अध्यक्ष इंस्पेक्टर निरज कुमार, हरया थाना अध्यक्ष पंकज कुमार, सहित अन्य अधि पुर्वी चमपारन के पचपकड़ी ओपी शेत्र के सुर्पनिया गाउनिवासी उपेंद्र महतो के पुत्र मितलेश कुमार के रूप में की गई है। मोतिहारी के ढाका रोड में भडौलिया इस्तित माउन्ट लिट्रा जी स्कूल में इन्वेस्टीचर समारोह 2022 ते इसका आयोजन किया गया जिसमें ब्लू हाउस, रेड हाउस, क्रीन हाउस, एलो हाउस, इन चारो हाउस के कैप्टेन एवं वाइस कैप्टेन को चुना गया जि वहीं इस हाउस का प्रभार वेद प्रकास वत्ष एवं जस्मीन राजेश सा को मिला, ग्रिन हाउस के कैप्टेन अनन्य स्रिवास्तो एवं वाइस कैप्टेन जस्मीन कुमारी तथा इस समुह का दायुत्वर रविंद्र कुमार तथा अस्मिर्ती लता को सौपा गया, वही पर उपस्तित विद्याले के वाइस जेर्मेन रंजीता गुपता, एकेडमिक डिरेक्टर जेन प्रसाद, मैनेजिंग डिरेक्टर सुभम कुमार गुपता तथा, विद्याले के प्राचारे अर्णो मुखर जी, एकेडमिक कॉडिनेटर मीलन बनर जी तथा, प्री- अजय पाइप्स और जैस्वाल विविद वर्ल्ड जेवी डवलू ग्रूप मोतिहारी के सहयोग से मोतिहारी के एक होटल में अजय पाइप्स प्राउड पार्टनर्स मीट का आयोजन किया गया। अजय पाइप्स और जेवी डवलू ग्रूप मोतिहारी ने अपने रिटेलर्स को संबोधित करते हुए उनको अपकमिंग स्कीम एवं बेनिफिट्स के बारे में विश्तार से जानकारी दी जिससे रिटेलर्स में खुसी दिखी इस औसर पर अजय पाइप्स और जेवी डवल अजय पाइप्स की तरफ से हमारे प्राउड पाइप्स की तरफ से हमारे प्राउड पार्टर मीर्स का है वजय नुगार है इसमें हम अपने सारे प्रासर पिछले महीने पिछले पुछ पहिनों में हम लोगों ने लोगों ने काम किया अजय पाइप्स की तरफ से हमारे प् यह निट्टी पेढ़ता, एंक हम थूटी पर पंचया को अज फेलिसीटेट रहे थे, उनका हमने स्वागत किया उनको आगे की स्कीम से बारे बताया, उनके काम को हम लोगों ने सह रहा, और अग्रा किया। हमेरे साथ साथ उनकी भी तरक्की है। आज के लिए बस इतना ही, एच्टीवी न्यूज पर प्रसारित होने वाली खबरे प्रोग्राम्स आप जी टी पील के चैनल नमबर 980 और डेन के चैनल नमबर 105 के साथ साथ आप अपनी सुविधानमसार मोबाइल फोन पर भी देख सकते हैं अगर आप हमें यूटूब के माध्यम से देखना चाहते हैं तो एच्टीवी न्यूज के ओफिसियल यूटूब चैनल को सबस्काइब करे और बेल आइकोन दबा कर ताजा वीडियोज की नोटिफिकेशन प्राप्त करे फेस्बुक पर हमारे साथ जुड़ने के लिए एच्टीवी न्यूज के फेस्बुक पेज को लाइक करे और ट्विटर पर एच्टीवी न्यूज को फॉलो करे तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहे है बिहार का सबसे तेजी से उबरता न्यूज चैनल एच्टीवी न्यूज सच की आवाज नमस्कार